अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपकी होस्ट उनाइज़ा अजीज़, आपके लिए लेकर आई हूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो। दोस्तों, आपने जानवर तो बहुत देखे होंगे और हमारे बहुत से दोस्त animals एंड पेट लवर्स भी होंगे। तो आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हम आपको दुनिया के दस सबसे छोटे जानवरों के बारे में बताएंगे, जिनको देखकर हमारे पेट लवर फ्रेंड्स ज़रूर इनको पेट्स बनाना चाहेंगे। चैनल पर पहली बार आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि Ghazi News चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि इस तरह की इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियोस आपको जल्द से जल्द मिल सकें। फ्रेंड्स, शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं सबसे पहले स्पेकल्ड पैटलॉपर टर्टॉइज के बारे में। ये धब्बेदार कछुआ दुनिया का सबसे छोटा कछुआ है। ये छोटे कछुए अफ्रीका के नोआकोलैंड में पाए जाते हैं। ये स्पेकल्ड केप टर्टॉइज के नाम से भी मशहूर हैं। इनकी लंबाई छः से आठ सेंटीमीटर तक होती है और इनका वज़न पचानवे टू एक सौ चौंसठ ग्राम्स तक ही होता है। इनका छोटा सा शेल निहायत सख्त होता है और ये कछुए इतने छोटे होते हैं कि शिकारी चिड़ियाँ इनको बग्स की तरह शिकार कर लेती हैं। शिकार से बचने के लिए ये छोटे कछुए अपने आप को पत्थरों और पत्तों में छुपा लेते हैं। हमारी लिस्ट में अगला छोटा जानवर एट्रुस्कन श्रू है। इसको सफ़ेद दांतों वाला पिग्मी श्रू भी कहा जाता है। ये श्रू मलेशिया, नॉर्थ अमेरिका और मेडिटेरेनियन सी में पाया जाता है। इसका वज़न सिर्फ दो ग्राम होता है। ये दुनिया का सबसे छोटा मैमल भी मशहूर है। इसका दो ग्राम का वज़न इतना कम है कि इसका बोझ आप अपनी एक उंगली पर भी महसूस नहीं कर पाएंगे। ये एक दिन में अपने टोटल बॉडी वेट का डबल यानी चार ग्राम तक खाना खाते हैं। इन श्रूज़ का हार्ट रेट या धड़कन की रफ्तार दुनिया के सबसे छोटे परिंदे ह्यूमिंग बर्ड से भी तेज़ होता है। इनके दिल की रफ्तार एक मिनट में आठ सौ बार धड़कना है। फ्रेंड्स, ये जो आपको चूहा नज़र आ रहा है इसका नाम मदाम बर्थ लेमूज माउस है। ये छोटे चूहे मेडागास्कर के कैरेंडीमेटिया नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। पूरी तरह बढ़ने पर भी इनका साइज़ सिर्फ बानवे मिलीमीटर होता है और इनका वज़न बीस ग्राम तक होता है। दुनिया भर में इस लेमूर माउस की चौबीस स्पीशीज़ पाई जाती हैं। दोस्तों, खरगोश एक बहुत ही प्यारा जानवर है और दुनिया भर में इसकी तरह तरह की वैरायटीज़ पाई जाती हैं।
अब हम आपको दुनिया का सबसे छोटा खरगोश पिग्मी रैबिट दिखाते हैं। ये पिग्मी रैबिट नॉर्थ अमेरिका में पाया जाता है। दुनिया के सबसे छोटे खरगोश की लंबाई पच्चीस सेंटीमीटर तक होती है और इसका वज़न तीन सौ पचहत्तर ग्राम से लेकर पाँच सौ ग्राम तक होता है। इस पिग्मी रैबिट की फीमेल मेल रैबिट के मुकाबले में थोड़ी सी बड़ी होती है। ये खरगोश ज़मीन के अंदर सुरंगें बनाकर रहते हैं। इस नन्हे मुन्ने और क्यूट रैबिट को बहुत से लोग अपना पेट बनाना चाहते हैं। अब हम बात करते हैं पिग्मी मार्मोसेट की। ये बंदर की तरह दिखाई देता है। ये animal Brazil, Colombia, Ecuador, Bolivia, Peru और कैनोपी में पाया जाता है। पिग्मी मार्मोसेट को पोनेन बंदर के नाम से भी जाना जाता है। इसकी लंबाई चौदह से सोलह सेंटीमीटर तक होती है और इसका वज़न सौ ग्राम तक होता है। इसकी पूंछ या दुम इसके जिस्म से ज़्यादा लंबी होती है। इसकी पूंछ की लंबाई अट्ठारह सेंटीमीटर तक होती है। ये बहुत ही फुर्तीले और गुस्सीले जानवर होते हैं। इसकी बड़ी बड़ी आंखें बहुत खूबसूरत और मासूमियत से भरी लगती हैं। दोस्तों, अब हम आपको दुनिया के सबसे छोटे परिंदे बी ह्यूमिंग बर्ड के बारे में बताते हैं। ये परिंदा क्यूबा के घने जंगलों का बासी है। इसकी कुल लंबाई चार अशारिया सात सेंटीमीटर तक होती है और इसका वज़न दो ग्राम से भी कम होता है। इसका नाम बी ह्यूमिंग बर्ड रखने की वजह यह है कि ये एक बी या शहद की मक्खी से साइज़ में थोड़ा सा ही बड़ा होता है। दोस्तों, ह्यूमिंग बर्ड के बारे में आपको एक और हैरत अंगेज़ बात बताते चलें कि ये परिंदा पीछे की तरफ भी उड़ सकता है। ये परिंदे एक दिन में पंद्रह सौ फूलों का चक्कर लगाते हैं और इनके घोंसले भी इतने ही छोटे होते हैं। अब बात करते हैं दुनिया के सबसे छोटे सांप स्लेंडर ब्लाइंड स्नेक की। ये छोटा सा स्नेक सांप से डरने वाले दोस्तों को भी क्यूट लगेगा। ये सांप अफ्रीका के जंगलों में पाए जाते हैं। देखने में ये केंचुए की तरह नज़र आते हैं और भूरे या काले रंग में पाए जाते हैं। इनकी लंबाई ग्यारह सेंटीमीटर तक होती है। ये साइज़ कंपैरेटिवली बाकी दिखाए गए जानवरों के मुकाबले में बड़ा है, लेकिन यहाँ पर इसको दिखाने की वजह ये है कि ये ख़ुद को सुकेड़ कर फोर सेंटीमीटर तक छोटा कर लेता है। दोस्तों, इस नन्हे मुन्ने स्नेक के बारे में अच्छी बात यह है कि ये बिल्कुल नॉन पॉइजनस है, यानी ये बिल्कुल भी जहरीला नहीं है।
अब बारी है किटीज़ हॉग नोज्ड बैट की। इसे बम्बल बी बैट के नाम से भी जाना जाता है। ये दुनिया का सबसे छोटा चमगादड़ है। ये थाईलैंड और म्यांमार के कुछ इलाकों में पाया जाता है। ये नदियों के पास पथरीली ठंडी गारों में ठिकाना बनाते हैं। इनकी लंबाई उनतीस सेंटीमीटर से लेकर तैंतीस सेंटीमीटर तक होती है और वज़न में ये दो ग्राम होते हैं। बम्बल बी बैट्स शक्ल में आम चमगादड़ों से थोड़े मुख्तलिफ होते हैं। इनकी नाक पिग की तरह होती है और कान थोड़े से बड़े और बाहर की तरफ निकले होते हैं। इनकी आंखें बहुत छोटी होती हैं और अमूमन ब्राउन कलर में पाए जाते हैं। ये छोटे चमगादड़ दो सौ से पाँच सौ के झुंड बनाकर गारों में रहते हैं। ये दुनिया का सबसे छोटा मैमल भी है। दोस्तों, आपको बताते चलें, बम्बल बी बैट एक इंडेंजर्ड स्पीशी है जिसकी नस्ल की बका के लिए हमें कोशिश करनी चाहिए। दोस्तों, दुनिया का सबसे छोटा मेंढक पीडोफ्रेन अमेनुएंसिस है। छोटे मेंढक ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। इस पीडोफ्रेन फ्रॉग की लंबाई सात अशारिया सात मिलीमीटर तक होती है। इनको पहली बार दो हज़ार बारह में डिस्कवर किया गया था और सन दो हज़ार तेरह में International Institute of Species Exploration ने इन मेंढकों को दुनिया का सबसे छोटा जानदार डिक्लेयर कर दिया था। ये छोटे मेंढक जंगलों में दरख्तों के पत्तों में रहते हैं और ख़ुद को बहुत आसानी से दुश्मन की नज़रों से छुपा लेते हैं। पीडोसिप्रस, ये सिप्रिनेड फिश की एक स्पीशी है जो एशिया के सुमात्रा, बोर्नियो, बंतान के पानियों में पाई जाती है। पूरी ग्रोथ के बाद इनकी लंबाई सात अशारिया नौ मिलीमीटर तक होती है। अब तक की सबसे बड़ी पीडोसिप्रस की लंबाई दस मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है। इनका जिस्म ट्रांसपेरेंट होता है। पहली बार पीडोसिप्रस को नाइनटीन नाइंटी फोर में बार्नियो के पानियों में डिस्कवर किया गया था। दोस्तों, इनको आसानी से नहीं ढूंढा जा सकता क्योंकि एक तो ये साइज़ में बहुत ही छोटी होती हैं और दूसरे ये बहुत गहरे पानियों में पाई जाती हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की वीडियो और इन सब जानवरों में से आपको सबसे ज़्यादा कौन सा जानवर पसंद आया? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और इस इंटरेस्टिंग वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली से शेयर करना मत भूलें। वीडियो में हमारे साथ जुड़े रहने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।